हेलो दोस्तो मैं अपने इंपोर्टेंट पॉइंट चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ और आज मैं आपके बीच एक मज़ेदार टॉपिक लेकर आया हूँ और इंपोर्टेंट फॉर्मेशन उसमें एड है और ये इनफॉर्मेशन बहुत जरूरी भी है क्योंकि जो भी ट ट्रेन से ट्रैवल करते हैं और वो ट्रेन अगर कहीं स्टॉपेज उसकी अगर मेंसन है कि अगर फॉर एक्जाम्पल कि वो लकनौ में रुकेगी या कानपूर में रुकेगी और इस बीच में अगर कोई भी एस्टेशन आता है और उहाँ पर अगर ट्रेन रुकी है और वो स्टेशन के आसपास है या उससे बाहर भी है तो आप ट्रेन से बाहर निकल जाते हैं क्योंकि आपका स्टेशन नजदीक होता है इससे आपको लगता है कि आप सुरच्छित घर जा सकते हैं लेकिन आपके बीच मैं यह बताना चाहूंगा कि यह जो कल रात मेरे साथ भी घटना घटी तो मैं आपको शेयर कर रहा हूं इस बारे में कि जेन पूलिंग से रिलेटेड यह बाते हैं रेलवे के अंदर और चेन पूलिंग अगर आपने नहीं भी की है तब ही आपको जुन् कहीं उतर जाते हैं और प्लीस आपको पकड़ लेती है या देख लेती है तो आपके लिए वो फाइन देना पड़ेगा या आपको जेल की सजा भी हो सकती है एक साल के लिए तो मेरे साथ एक वाक्या हुआ कल कि मेरे को पता नहीं था इसके बारे में कि चेन पूलिंग जब होती है तो किसी भी आत्री को उस जगह पर नहीं उतरना चाहिए और हो सकता है कि रेलवे को सिग्नल ना मिला हो आगे जाने का उस वज़ा से भी लोग उतर जाते हैं कि ट्रेन लेट हो रही है मैं यहाँ उतर के अपने जहां पर मुझे पहुचना है मैं वहाँ पहुच सकता हूँ लेकिन वो कारण भी एक बुरी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता हमें तो हमें इस बात का ध्यान रखना होगा तो हुआ क्या कि मेरे को जब पुलिस पकड़ ली तो होने को तो फाइन एक हजार होता है लेकिन जेल में भी डाल सकती थी लेकिन अब पुलिस तो जानते ही है कि किस तरह की होती है तो उन्होंने मुझसे कुछ फाइन मांगा कि मैं कुछ उनके लिए दे दूँ तो मैंने जाओं और कोई भी problem create ना हो तो मैं आगे निकल गया तो आपके बीच में भी यह share करना चाहता हूं कि जो chain pulling है उसे आपको मैं एक important information के रूप में दे रहा हूं और इसको share करेंगे आप सभी और मेरे challenge को भी subscribe करेंगे तो आगे बढ़ते हैं do not misuse alarm chains in trains क्या लिखा हुआ है कि railway appeals to passenger passenger से अपील करता है railway कि कभी भी आप alarm pulling alarm chain को अगर avoid करते हैं तो आप क्या है कि region उसका होना चाहिए कि आप क्यों आपने chain खीचा है emergency situation क्या है वो आपको exactly बताना होगा अगर आप नहीं बताते हैं उससे आपको problem होगा आपको face करना पर सकता है वो problem alarm chain जो provide की जाती है passenger के लिए वो security और safety purpose के लिए होती है तो ये अटेंड और ये alarm लोको पालेट तक बहुशती है गार तक बहुशती है जिसे कि वो attractive बनता है जिसे कि वो हमें rail को रोक देती है तो जो pulling alarm chair है वो कि section के अंदर आता है किसका case 141 के अंदर आता है और ये case जो है इंडिया railway act 1989 के तहत होता है जैसे कि मैंने बताया कि एक साल की jail हो सकती है या एक हजार का जुनमाना देना पर सकता या दोनों case हो सकते हैं आपके साथ तो alarm chain pulling जो है जिसे short में ACP कहते हैं एक major factor है जिससे train delay हो जाती है पुरे train को जिसे की आने वाले और भी trains जो है उसमें problem आती है तो इस कारण से हमें जो chain pulling है वो सो समझ के करनी चाहिए अगर किसी और ने की है और आप उस बीच उतरते हैं क्योंकि railway में बहुत सारे passenger चड़ते हैं लगभग 22 लाग passenger daily चड़ते हैं memo में या mail express में या जो भी train है उसमें travel करते हैं तो ये बात का हमें ध्यान रखना होगा अगर आपके पास अगर कोई problem है तो आप 139 पर call कर सकते ह हैं या rail मदद app के द्वारा भी आप उसकी बातों को रख सकते हैं कि आपके साथ क्या emergency है क्या problem है तो ये बातों का दिहान रखें क्योंकि अगर ये जिन्हें भी नहीं पता होता chain pulling से related बाते तो आपको जानी जरूरी है और important point channel पर हर बार आपको एक नया topic देखने को जो कि आपके life से related होगा और आपके लिए ही होगा तो आप मेरे channel को subscribe करें, like करें, share करें, thank you